हेलो दोस्तों जैशा की BPSC का मेंस का नया शिलेवस जो अपडेट हुआ है उसमें से एक पेपर जोड़ा जा रहा है निवन्द जो की 300 माक्स का होगा इसमें से होगा की दो तिन निवन्द आ सकते हैं लिखने या फिर एक सिंगल रह सकता है लेकिन मिनिमम दो रहेंगे निवन्द ठीक है तो टॉपिक क्या हो सकता है उसमें साइन्स अंट्रेक का हो सकता है तीसरा नमब्र मॉरल हो सकता है जॉत्था नमब्र कल्चरल हो सकता है पांच्वां नमब्र तूरीज जोन हो सकता है छठा नम्मर इकोनॉमिक्स हो सकता है साथवा नम्मर विभिन महापुरुशों के जीवनी लाइफ इस्टाइल उनके विचार इटिसी हो सकता है आठवा बिहार पे भी हो सकता है संभावनाई, इकोनॉमिक्स, कल्चर, जियोग्रोफी, ठीक है और वर्ल्ड, इंडिया, एटिसी, कुछ भी हो सकता है तो सबसे पहले ये टॉपिक आता है कि कैसे लिखें तो यूपी एसी का जो निवन्द पेपर होता है जैसे आपको एक मुहावरे के तोर पे दे दिया जाता है सपोज की जब तक आप अपने आपको नहीं जीतते दूसरे को जीत नहीं पाएंगे ये है इस तरह से आपको लिखना इस पे इसमें है कि आएगा क्या तो सबसे पहले इसमें मौरल आ जाएगा ठीक है विभिन मापुरुशों का जीविनी आ जाएगा उनके विचार आ जाएगा इसी तरह चलते रहता है ये उसके बाद है कि कहां से टॉपिक लाएं तो सबसे पहले है कि प्रैक्टिस डिबेट विभिन जो आप डिबेट देखते हैं समाचार में ये में ये नहीं कि दूसरा वाला डिबेट जाके देख लिए लाड रहा है जागा रहा है वो सब डिबेट नहीं विविन जो सरकारी वेबसाइट का जो डिबेट होता है विविन मुद्दे पे माल लेज़े अभी चंद्रमा पे कोई मिसन है तो उस पे जो डिबेट हो रहा है विन न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे डिबेट हो रहा है वो सब debate जो है ये काफी beneficial होता है अब है कि उसके बाद तो practice daily writing रोज आप एक निवन खुद से लिखें उसको खुद से जाचें अगर आपके ask photos में कोई है या फिर कोई अपने रिष्टेदार में वे बियो रोकेड्स बने जो सामने ही रहते हैं या फिर कोई दोस्त है जो तियारी करता है तो उससे आप जाच करवा सकते हैं वेभिन वेबसाइट के माद्ध हम से online भी आप जाच करवा सकते हैं कहीं पे enroll कराके बहुत सारे अच्छे teacher हैं उसके बाद टॉपर्स copy को भी देख सकते हैं कि टॉपर्स ने कैसा लिखा था उसको प्रैक्टिस में कैसे माखसाया था कौन-कौन से topic में कैसे हो था starting कैसा था बीच में क्या लिखा था last में क्या लिखा था एक शैली जो है और आजकल यूट्यूब में बहुत सारे materials रहते हैं बहुत सारे Toppers के Copy भी रहते हैं कि किस तरह उन्होंने निवंद लिखा है, कहां से Practice किया है, क्या गलतियां की है, तो ऐसे Copy वहाँ पे Uploaded रहते हैं, अब है कि Current Topic में क्या चल रहा है, अधिकतर निवंद ऐसे ही आते हैं Current Topic में, उसको थोड़ा सा डीप से देखना है, मालेजे वी रशियार, यूक्रेयन पे जो बार्क चल रहा है, उसपे जो डिवेट होता है, उसपे भी ही पूछा जा सकता है, बिहार में बैरूझगारी का दर दिन बदिन बढ़ते जा रहा है, उसपे भी आ सकता है, बैरूचगारी एक बड़ी समस्या, ठीक है? उसके वाद आ सकता है मौरल पे कि बिना नैतिकता का विकास किये देशका आर्थिक, राजनितिक, समाजिक, परिवर्तन संभाव नहीं तिसमें आपको एक ठिंकर के तरह सोचना होगा बहुत सारे ठिंकर्स के विचार को लिखने होंगे समाज को लिखे एक बहतर शमाज को बनाने के लिए कौन-कौन चीजों की आवशकता होती है वेश्व मेंजन करना होगा तो आम तोर पर ये क्या है? कि खुद के प्रैक्टिस पे है निबंद मतलब अपने का विचार ये निए कि रटा-रटाया लिख दिये हो गया एक है खुद का विचार लिखना हाँ, विचार में भी ये नहीं होना चाहिए कि हाँ, चार पैर है, दो हांथ है, कान है, आँख है वो नहीं विचार इंद चैन्स, आपका थिंकिंग क्या है उस विशह पे? आप उसको कैसे मतलब शमाज को परोस रहे हैं? क्या उसको देख रहे हैं, और ये चैन्क करने वाला क्या चैन्क कर रहा है, कि उसको मिल क्या रहा है, कि ये जान क्या रहा है, विचार क्या रख रहा है, ठीक है? इस तरह से आप ट्रैक्टिश कर सकते हैं, ठीक है, ठैंक्स